Welcome back to I B C video session. इससे पहले वाले वीडियो में हमने पार्ट्स ऑफ स्पीच को एक फैमिली के रूप में अध्ययन किया। अब हम लोग एक एक करके जो एट पार्ट्स ऑफ स्पीच है उसका अध्ययन करेंगे और फिर आगे और डिटेल्स करेंगे। तो सबसे पहला हमारा आता है noun. हम यहाँ पे सिर्फ noun के बारे में बात करेंगे, noun ki pahchan के बारे में बात करेंगे, noun के भेद के बारे में बात नहीं करेंगे। noun के भेद से रिलेटेड हम लोग आगे पढ़ेंगे। देखो, जैसा कि हम जानते हैं, a noun is a naming word, a noun is a naming word. किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को noun कहते हैं। ठीक है। अब देखो, नाम किसी भी चीज का हो सकता है, किसी व्यक्ति का हो सकता है, किसी वस्तु का हो सकता है, किसी व्यक्ति के स्टेट का हो सकता है, मतलब उसके गुण का हो सकता है। तो किसी भी वस्तु या स्थान, किसी भी चीज के नाम को नाम कहते हैं। बचपन से आप पढ़ते आ रहे हैं, इसके भेद में हम जाएंगे तब आगे और डिटेल्स करेंगे। आ, जो हमें परेशानी आती है, जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी करते हैं, आ, उन्हें एक सबसे बड़ी पहचान की प्रॉब्लम आती है कि noun की पहचान करना। तो देखो, किसी व्यक्ति का नाम है तो पहचान करना इजी होता है, वस्तु का नाम है तो इजी होता है, बट खास करके जब किसी के गुण की बात करनी होती है और उसके लिए नाम होता है तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो इसके पहचान करने के हमने ट्रिक देखना पड़ेगा। तो इसका ट्रिक वन, कैसे पहचानेंगे? पहचान करने का बड़ा सरल तरीका है, किसी भी वर्ड से पहले माई लगाकर उसका अर्थ लगाना चाहिए। यदि सही अर्थ लग रहा हो तो वह वर्ड noun है।
चलिए हम इसको देखते हैं। ये ध्यान देने वाली बात है, माई लगाकर हम उसका अर्थ लगाते हैं। अब ये माई लगा हुआ है, माई ये पोसेसिव एडजेक्टिव है, कोई जरूरी नहीं कि माई ही लगाएंगे, इसके जैसे your, our, his कुछ भी लगा सकते हैं। तो हमने एक ले लिया माई समझने के लिए। हमारे पास कोई भी वर्ड आएगा, हमें नहीं मालूम वो noun है या नहीं है, तो हम क्या करेंगे, उससे पहले एक लगा देंगे माई। जैसे हम देख लेते हैं, I hope कि आप इसे नोट कर लिए होंगे। देखो जैसे मुझे नहीं पता, let me place somewhere else, हमें नहीं पता कि इस दोनों शब्द में से कौन सा noun है। एक वर्ड लिखा हुआ है ऑनेस्ट, एक लिखा हुआ है ऑनेस्टी। हमें नहीं मालूम इसमें से noun कौन सा है, तो हम दोनों में माई लगा देते हैं। अब इसका हिंदी लगाते हैं my honest, मेरी ईमानदार, और नीचे का हिंदी लगाते हैं तो क्या बनेगा, मेरी ईमानदारी। तो निश्चित रूप से ये हिंदी सही है, ये हिंदी सही है, इसका मतलब ये ऑनेस्टी वर्ड क्या है, noun है। ये क्या है, noun है। और यह वर्ड noun नहीं है, कोई और हो सकता है। क्या होगा बाद में देखेंगे। तो एक तो ये टेक्निक हो गया कि आ, किसी भी वर्ड की पहचान करना हो, अगर उस वर्ड का आप हिंदी जानते हो तो आप उससे पहले माई लगा दो और हिंदी पूरा का लगाइए। अगर सही हिंदी लग जाता है तो that word is noun, और नहीं हिंदी सही लगता है तो वह वर्ड noun नहीं है। लेकिन यह रूल केवल तभी लग सकता है जब आप हिंदी जानते हो वर्ड का। लेकिन अगर आप किसी वर्ड का हिंदी नहीं जानते हैं तो फिर आप इस मेथड से आप काम नहीं कर सकते हैं। तो हम फिर ये जानेंगे कि बिना हिंदी जाने कैसे किसी वर्ड को पहचाने कि वह वर्ड noun ही है। सॉरी, तो इसके लिए हमें जानना पड़ेगा, अगर हम नहीं जानते, किसी वर्ड का हिंदी नहीं जानते, तो फिर ये माई लगाकर हिंदी हम लगा ही नहीं सकते, तो फिर क्या करेंगे? तो फिर इसके लिए आपको एक चीज और जानना पड़ेगा कि जो वर्ड्स की बनावट होती है उसमें तीन चीजों की जरूरत होती है। किसी भी वर्ड्स के बनावट में तीन चीजों की जरूरत होती है।
Structure of a word को देखते हैं। इसमें होता है prefix, root, suffix. I hope कि आप इसे पहले से जानते होंगे। जैसे एक एग्जांपल लिखते हैं, जैसे एक परफेक्ट रूट है, मेन वर्ड है, इससे पहले प्रीफिक्स मतलब होता है उपसर्ग, जो किसी वर्ड से पहले आकर जुड़ जाता है वो कहलाता है उपसर्ग। तो इससे पहले हम लगा दिए इम, और जो वर्ड के अंत में आकर जुड़ जाता है वो कहलाता है सफिक्स, प्रत्यय। हमने लगा दिया एल वाई, और इस तरह से ये वर्ड बनके तैयार हुआ इम्परफेक्टली। तो इम्परफेक्टली वर्ड में इम प्रीफिक्स है और एल वाई सफिक्स है, ठीक है। तो ये प्रीफिक्स, रूट, सफिक्स की सहायता से अब हम पहचानने की कोशिश करेंगे कि जो वर्ड दिया गया है वह किस पार्ट्स ऑफ स्पीच का है। अब देखो, वैसे प्रीफिक्स मतलब मैं हिंदी लिख दूं उपसर्ग, इसको बोलते हैं मूल, इसको बोलते हैं प्रत्यय। I hope कि हिंदी में पहले से आप जानते ही होंगे निश्चित रूप से। चलिए अब देखते हैं कि कैसे हम वर्ड्स की पहचान करेंगे। I hope कि आप ये नोट कर लिए होंगे। देखिए, कुछ सफिक्सेस ऐसे होते हैं जो लगे रहने पर हमें ये पता चलता है कि यह वर्ड noun है। कुछ सफिक्सेस, noun सफिक्स का मतलब हो गया कि वह सफिक्स, वह प्रत्यय जिसे लगने लगे रहने पर वह वर्ड noun का काम करेगा। तो हम देखते हैं, इसकी एक चार्ट लेते हैं, देखते हैं कि कौन कौन से सफिक्सेस है जिसे हमें ये पता चलता है कि यह वर्ड noun होगा। तो let's see, तो इस चार्ट की सहायता से हम ये पहचान पाएंगे कि कौन कौन से सफिक्स है जो noun का निर्माण करते हैं। चलिए देखते हैं। आप इस चार्ट को लिख लेंगे, मैं हिंदी भी लिख देता हूँ इसमें बहुत सारी चीजों का, जिससे आपको समझना आसान होगा। Suffixes that make nouns, ऐसे सफिक्स जो नाउन्स बनाते हैं। आप जानते हैं कि सफिक्स है जो लास्ट में जुड़ेगा, इसलिए इसमें डैश देकर के लिखा हुआ है, जैसे ए जी ई। अगर सफिक्स अंत में ए जी ई है तो आप समझ जाएंगे कि वह वर्ड क्या है, noun है। रेकेज, रेकेज मतलब होता है मलबा। प्लेन वगैरह का तो दुर्घटना हो जाती है और उसके बाद क्या बचता है, मलबा। तो रेकेज वो किसी न किसी चीज का रिजल्ट दिखाता है कि कुछ हो गया, कोई बुरा चीज हुआ, उसका परिणाम क्या हुआ, मलबा हो गया। तो पहला सफिक्स हमारा क्या है, ए जी ई। तो हम किसी वर्ड के अंत में ए जी ई देखेंगे तो हम समझ जाएंगे कि वह क्या है, noun है। अब मान लो कि रेकेज का हमें हिंदी नहीं मालूम, लेकिन अंत में हम देख रहे हैं कि ए जी ई लगा हुआ है, तो हम सीधा समझ लेंगे कि यह वर्ड क्या है, noun है। देखो एक और मैं एग्जांपल देता हूं आपको, जैसे विलेज, इसमें भी अंत में ए जी ई है, अब ये भी क्या है, noun है। ठीक है, अब एक तो ए जी ई से समझ में आ गया, हम एक चेक करके भी देख सकते हैं कि क्या वास्तव में हमने जो देखा ये वर्ड ये noun है क्या। तो हमने अभी इससे पहले कौन सा मेथड बताया, माई लगाकर। माई लगाकर चेक कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, माई रेकेज, my village. और आप जान रहे हैं कि my village का मतलब होता है, तो my village <coughs> का मतलब होता है, मतलब विलेज noun है। इस तरह से दूसरा हम देखते हैं ए एन सी ई, अगर वर्ड किसी सफिक्स लगा हो किसी वर्ड के अंत में तो वह वर्ड भी noun होगा, जैसे इंपॉर्टेंस, महत्व। ठीक है, ए एन सी लगा रहेगा तो हम क्या समझेंगे, वो वर्ड noun है। इस तरह से ए एन टी ये व्यक्ति का बोध कराता है खास करके, ये ऊपर वाला में एक्शन या स्टेट, क्रिया या दशा का, स्थिति का बोध कराता है। स्टेट मतलब यहाँ हो गया स्थिति। और ए एन टी लगा हुआ है तो ये पर्सन का बोध कराएगा, जैसे असिस्टेंट, असिस्टेंट मतलब क्या होता है, सहायक।
तो अगर किसी वर्ड के अंत में ए एन टी लगा हुआ है, देखो ए एन टी लगा हुआ है, हमें इसका हिंदी नहीं भी याद होता तब भी हम समझ लेते हैं क्या होता है, ये noun है। My assistant. अंत में डबल ई लगा रहता है तो भी वो वो क्या होता है, noun होता है, उसे व्यक्ति का बोध कराता है। रेफरी, मैच में होता है रेफरी, ठीक है, एम्प्लॉय। तो आप देख रहे हो कि अंत में डबल ई है, बिना हिंदी जाने हुए भी हम जान सकते हैं कि यह वर्ड क्या है, noun है। E N C E, E N C E, देखो ऊपर ए एन सी ई हो या ई एन सी ई हो, दोनों क्या दर्शाता है, सिमिलर चीज दर्शाता है। लिखने का दो तरीका है ये, डिफरेंस, अंतर, ठीक है। तो ए एन सी देख करके भी हम समझ सकते हैं कि noun है, और ई एन सी ई देख करके भी हम समझ सकते हैं कि noun है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना हेल्प मिलेगा बिना हिंदी जाने हुए भी noun की पहचान करना। और मैं आपको बताऊं, कंपटीशन में noun का डेफिनेशन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना कि पहचान करना, क्योंकि आपको पहचान में जब आएगा वर्ड तभी आप आगे उसका इस्तेमाल कर पाएंगे और ये डिसाइड कर पाएंगे कि इसका यूज सही है या गलत है। देखो ई आर और ओ आर लगा रहे तो समझो कि वो व्यक्ति का बोध करा रहा है और वो noun है। जैसे टीचर, डायरेक्टर, टीचर, डायरेक्टर, तो देखो इसमें भी ई आर है, इसमें ओ आर है, तो ओ आर और ई आर वाला जो वर्ड होता है वो क्या होता है, noun होता है। इस तरह से ई आर वाई, अगर किसी वर्ड के अंत में ई आर वाई लगा हुआ है तो ये किसी खास प्रकार के काम को दर्शाता है। जैसे बेकरी, बेकरी, टेनरी, कई वर्ड्स आते हैं इसके लिए। बेकरी क्या होता है, जहां बिस्किट वगैरह सेका जाता है, बनाया जाता है, वो होता है बेकरी। तो ई आर वाई देख करके हमें हिंदी ना जाने तब भी हम समझ सकते हैं कि ये noun है। E double S very important. Waitress, ये देखो खास करके ये मैस्कुलिन से फेमिनाइन, मतलब क्या, पुरुष जाति है और उसके स्त्री जाति के लिए मेनली ई डबल एस लग के बना होता है। जैसे वेट्रेस, वेटर, वेटर मेल को बोलते हैं, मेल अगर कोई बैरा है तो उसको वेटर बोलते हैं, और कोई फीमेल काम कर रही है किसी होटल में तो उसको क्या बोलते हैं, वेट्रेस। तो हमने देखा कि ई एस लग करके आ, आ, हम इसका इस्तेमाल कर लेते हैं और इससे हमें पता चल जाता है। एक और ई डबल एस का हम लेते हैं, हेल्पलेसनेस, देखो यहां भी आ गया, और इसकी मतलब इसका मतलब होता है मजबूरी, हेल्पलेसनेस, मजबूरी। अब जैसे अब कैसे समझेंगे कि ये सही है, तो लिख लो माई लगा लो, तो माई हेल्पलेसनेस, मेरी मजबूरी, मतलब noun है। तो आप दोनों टेक्निक से आप पहचान सकते हैं। अगर हिंदी नहीं आता है तो ये सफिक्स आपको हेल्प करेगा, और हिंदी आता है तो आपको बहुत ज्यादा टेंशन ही नहीं है। और देख लेते चलते हैं, Full, F U L, full, ठीक है। स्पूनफुल, भरा चम्मच, ठीक है, मतलब चम्मच से भरा हुआ। आप बहुत सारे वर्ड्स ऐसे आपको मिल जाएंगे, स्पूनफुल। आगे चल के हम देखेंगे कि कुछ ऐसे भी होते हैं जो noun भी बनाते हैं और एडजेक्टिव भी बनाते हैं। जैसे फुल का भी हम देखेंगे तो ये एडजेक्टिव भी बनाएगा, जैसे ब्यूटीफुल, ठीक है। एक ही वर्ड कई बार noun भी होता है और एडजेक्टिव भी होता है। तो जब हम एडजेक्टिव की पहचान कर चुके रहेंगे तब उसका examples देकर हम लोग डिस्कशन करेंगे। I N G लगा हो तो noun होता है, जैसे पेंटिंग। हम इसके ऊपर फिर से अलग भी हम डिस्कस करने वाले हैं, एन एक्शन और result. I O N, I O N a process, state और रिजल्ट। डेकोरेशन, ठीक है, किसी वर्ड के अंत में टी आई मतलब आई ओ एन लगा हो तो आप noun समझ लो। डेकोरेशन वैसे वैसे मीनिंग होता है सजावट। नेशन, ठीक है, बहुत सारे वर्ड्स आपको मिल जाएंगे टी आई मतलब आई ओ एन लगे रहते हैं, किसमें टी आई ओ एन लगे रहते हैं, तो पहचान करना बहुत आसान है। वो सब के सब क्या होता है, noun. I S ये प्रथा को दर्शाता है, ठीक है, जैसे ज्यूडिज्म, यहाँ यहूदी से संबंधित जो प्रथा है वो है। मैकेनिज्म ये हो गया। तो I S M कहीं भी लगा रहे तो ये क्या होगा, noun होगा। ये खास करके प्रथा का बोध कराता रहता है, एक प्रकार के प्रथा का बोध कराता है, ठीक है। I S T लगा रहता है तो व्यक्ति का बोध कराता है और वो भी noun होता है। फ्लोरिस्ट, साइंटिस्ट, फ्लोरिस्ट मतलब होता है फूल बेचने वाला, ठीक है। साइंटिस्ट आप सब लोग जानते हैं, वैज्ञानिक को बोलते हैं साइंटिस्ट, तो अंत में I S T लग गया। अब देखो एम ई एन टी, ऐसे बहुत सारे वर्ड्स मिल जाएंगे जिसके अंत में एम ई एन टी लगा रहता है। जैसे मेजरमेंट, मेजरमेंट मतलब होता है माप, मैनेजमेंट, इंटरटेनमेंट, तो मेंट M E N T word लगा रहे तो ये सब क्या है, noun है। इस तरह से N E double S, happiness, देखो यहाँ पे ई एस लगा था, हालांकि एन के साथ ज्यादातर आता है, यहाँ पे यहाँ पे आर के साथ आया था तो हमने यहाँ पे ये देखा था। और देखो specially N E double S जब लगा रहे, जैसे हैप्पीनेस, हैप्पीनेस मतलब क्या होता है, खुशी।
तो ये वाला जो हमने एग्जांपल दिया है वो इसमें भी आ सकता है। देखो ये एक टेक्निक होता है जिसकी सहायता से हम ये समझ सकते हैं कि यह वर्ड noun है या नहीं। ठीक है, तो हमने अभी सीखना क्या है आज की क्लास में, noun ki pahchan करना। ठीक है, तो हमने noun ki pahchan करना सीखना है और हमने उसमें अभी तक क्या क्या सीखा है, let's see. हमने अभी तक ये सीखा कि उसकी परिभाषा क्या होती है। Then after हमने ये सीखा कि अगर हिंदी मीनिंग मालूम हो तो माई लगाकर, पहला हमने टेक्निक सीखा कि माई लगाकर वो वर्ड डाल देंगे। ठीक है, अगर सही अर्थ दे रहा है तो यह वर्ड क्या हो जाएगा, noun हो जाएगा। दूसरा हमने देखा कि सफिक्सेज होता है कुछ, और वो सफिक्सेज अगर रहता है तो noun होता है, तो वो कहलाता है noun सफिक्सेस। तो इस तरह से हमने दो चीज सीख लिया। अब noun सफिक्सेस आपको याद करने पड़ेंगे, वैसे आप बार बार देखेंगे तो आपको याद ऐसे ही हो जाएगा। तीसरी चीज है कुछ और नाउन्स की पहचान, सम मोर नाउन्स। ठीक है, देखो एक है एडजेक्टिव, हमने फैमिली ट्री में देखा था एडजेक्टिव, इसलिए मैं अभी चर्चा करूं तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एडजेक्टिव से पहले अगर हम द लगा दें तो ये क्या बन जाता है, noun बन जाता है। एग्जैक्टली इसको कहा जाए तो noun इक्विवेलेंट बन जाता है, सरल भाषा में कहें तो noun बन जाता है। जैसे देखो हम कहते हैं रिच, रिच मतलब क्या होता है, धनी। तो जब हम रिच कहते हैं, धनी कहते हैं, तो ये हो गया एडजेक्टिव। इसमें अगर हम द लगा दे तो the rich कर दे, अब इसका हिंदी हो गया धनी लोग। ठीक है, अब ये क्या बन गया, noun बन गया, और noun में भी प्लूरल noun बन गया। प्लूरल noun क्या बन गया, प्लूरल noun बन गया। अब देखो जब प्लूरल noun बन गया तो इसके साथ वर्ब भी प्लूरल लगेगा। तो एक एग्जांपल भी हम ले लेते हैं सेंटेंस बनाकर ताकि याद करना आसान हो। The rich are happy, अमीर लोग खुश होते हैं, the rich are happy. तो I hope ये आपको अभी तीन तरीके से noun की पहचान करने आ गया। एक माई लगाकर, दूसरा noun सफिक्स से पहचान कर लेंगे, तीसरा अगर एडजेक्टिव से noun बना हुआ है तो उसे पहले द लगा होगा और आप इसकी सहायता से पहचान कर लेंगे। The kind दयालु लोग, the poor गरीब लोग, the rich अमीर लोग, द लेम लंगड़े लोग, the blind अंधे लोग। तो मैं समझता हूँ अब आप आसानी से समझ सकते हैं, पहचान कर सकते हैं कि यह noun है। चलिए एक लेते हैं वर्ब से noun बनाना।
वर्ब से बना noun. वर्ब से noun दो तरीके से बनाते हैं। एक टू प्लस we one, जब to plus V one noun का काम करता है तब यह कहलाता है infinitive. To plus V one जब noun का काम करता है तो क्या कहलाता है? इन्फिनिटिव। और we four मतलब we four का मतलब क्या हो गया? वर्ब में I N G लगाते हैं जब जब यह noun का काम करता है तो यह कहलाता है gerund. To plus V one is called infinitive and V four और you can say V plus I N G is called gerund. तो ये दोनों भी noun का ही काम करते हैं। एग्जाम्पल हम ले लेते हैं एक एक। To walk is good for health, to walk is good for health. तो यहां पे टू वॉक जो हो गया ये क्या कहलाएगा? Noun. और this noun is basically infinitive, it has its own kind and this is called infinitive. इसी वाक्य को हम ऐसे लिखते हैं, walking is good for health, walking is good for health. तो यहां पर noun का काम कौन किया? वॉकिंग, ये भी noun हो गया। तो there are two ways of making nouns from verbs. आप देखो, एक टू प्लस we one जिसको क्या कहते हैं? इन्फिनिटिव, we four जिसको क्या कहते हैं? जिरंड। तो अब हम नाउन्स की पहचान करने में कई चीजें हमने सीख ली है। Let me remind you, my लगाकर पहचान करने का टेक्निक, दूसरा noun सफिक्स लगाकर पहचान करने का टेक्निक, तीसरा the plus adjective as a noun पहचान कर लेना, और चौथा टू प्लस we one को noun पहचान करना, और पांचवा we four को noun के रूप में पहचान करना। तो मैं समझता हूं अब आपकी मुसीबत काफी कम हो गई noun के पहचान करने से संबंधित जो थी। मैंने कहा कम हो गई, खत्म नहीं हुई, क्योंकि जब तक आप इसका बहुत सारा प्रैक्टिस नहीं करेंगे आपको लगेगा कि आ गया, लेकिन प्रॉब्लम्स आती रहेंगी। तो इसलिए जरूरी है कि इसका प्रैक्टिस करें।
आप जब भी कुछ रीडिंग डालते हैं तो उसको अंडरलाइन करिए और देखिए कि ये noun है कि नहीं है। अगर लगता है कि आपको noun है तो उसको अंडरलाइन करके और फिर अपने टीचर को दिखाइए कि क्या हमने जो जो अंडरलाइन किया है रियली ये noun है या नहीं है। या फिर एक पैराग्राफ के अंदर आप पूरे कहा पूरे नाउन्स को आप टिक कर लीजिए और फिर आप चेक करवाइए टीचर से कि क्या हमने जो टिक किया है उसके अलावा भी कुछ छूटा हुआ noun है। तो धीरे धीरे इससे क्या होगा कि आपकी noun की पहचान पे पकड़ बनेगी और फिर यही पहचान आपको काफी हेल्प आगे करने वाला है। Noun के बारे में, noun के काइंड्स के बारे में हम आने वाले समय पढ़ेंगे। सबसे पहले हम noun पढ़ेंगे, प्रोनाउन पढ़ेंगे। एक स्लाइट नॉलेज पहले ले लेते हैं, पहचान करना सीख लेते हैं और जब पूरे पार्ट्स ऑफ स्पीच की पहचान करना सीख लेंगे, उसका टेक्निक जान जाएंगे, then after हम लोग एक एक पकड़ेंगे, फिर noun को फिर से पकड़ेंगे और उसका पूरा कम मतलब कंप्लीट पोस्टमार्टम करेंगे, noun ke prakar कितने होते हैं, कैसे क्या है, ताकि जब हमारा पढ़ाई का मेन चैप्टर शुरू हो तो इन चीजों से संबंधित कोई समस्या ना रह जाए। और हमारा मेन चैप्टर शुरू होगा noun एंड केस, तो उससे पहले ये जो बेसिक बातें बताई जाती है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छी तरीके से समझें। Thank you very much.